अगर आप अपाहिज हो और आपको सीरियल किलर से बदला लेना है तो आप क्या करोगे? इसी एक इंटरेस्टिंग कंसेप्ट के साथ आज की मूवी आती है। आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ The Five, ये 2013 की कोरियन मूवी है। ये एक रिवेंज thriller है। तो चलिए शुरू करते हैं। मूवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन कैरेक्टर एना हमें दिखती है। एना के जॉब पर होती है। एना का जॉब जो होता है, इसमें वो ब्लॉक्स गिराकर अलग अलग डिजाइन्स बना सकती है। वो टीवी कंपनी के लिए ये सब करती है। अब हमें एना की फैमिली दिखती है। इसमें इसकी डॉटर और इसका हस्बैंड है। ये जो फैमिली है, इन्होंने अभी अभी घर बाय किया है। इसको अच्छी तरह से मदर एंड डॉटर पेंट करते हैं, इस पर अपना नाम लिखते हैं, होम स्वीट होम का बोर्ड लगाते हैं। अपनी एक ब्यूटीफुल लाइफ की शुरुआत एक नए घर में वो करने वाले होते हैं। अब नेक्स्ट में हमें एक आदमी स्ट्रीट से जाता हुआ दिखता है। वो एक सुनसान जगह आता है। यहाँ पर एक प्रोस्टिट्यूट होती है, उसे उठा लेता है और अपने घर लेकर जाने वाला होता है। घर जाने से पहले एक सुपर शॉप में आता है। इसी सुपर शॉप में एना, उसकी डॉटर और उसका हस्बैंड, ये तीनों आए हुए होते हैं। एना के हस्बैंड को सिगरेट पीने की आदत होती है। एना को अच्छा नहीं लगता तो उसे वो क्विट करवाना चाहती है। एना का हस्बैंड यहाँ सिगरेट लेता है पर इसके लिए वो मना कर देती है। डॉटर जब शॉपिंग कर रही होती है तो इस प्रोस्टिट्यूट को देख लेती है। ये दोनों सेम ही एज की होती है और ये दोनों एक ही स्कूल में पढ़ती है। ये इसकी ही क्लासमेट होती है। ये सिर्फ फोर्टीन ईयर्स की होती है। जब डॉटर उसकी फ्रेंड से पूछती है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो, तो वो कहती है कि उन्हें अंकल के साथ मैं आई हुई हूँ। जिस आदमी ने इस प्रोस्टिट्यूट को उठाया था उसे वो अपना अंकल बुलाती है। एना अपने डॉटर से पूछती है कि वो कौन थी, तो ये बता देती है वो अपने अंकल के साथ आई है, ये भी उससे कहती है। यहाँ एना इस आदमी को देख लेती है। अब हमें नेक्स्ट सीन में यही प्रोस्टिट्यूट और वो आदमी दिखता है। ये टेबल पर पड़ी हुई होती है। ये जो आदमी है ये एक्चुअल में सीरियल किलर होता है। इसने टेबल पर उसे बांध दिया होता है और उसको वो काट रहा होता है। नेक्स्ट दिन सुबह एना की डॉटर का बर्थडे होता है। इसका केक लेने के लिए वो एक बेकरी में आते हैं। एना की डॉटर को एक स्पेशल केक चाहिए होता है, पर उसे वो लेने नहीं देती। ये बहुत ही अनहेल्दी होता है ऐसा उसे लगता है। एना की डॉटर नाराज होकर उस शॉप से बाहर आ जाती है। स्ट्रीट पर वो अपने क्लासमेट के अंकल को देखती है, उसके पास हो जाती है। उसे कहती है कि मैंने तुम्हें कल देखा था। एना कहाँ है इसके बारे में उसे पूछती है। अब जो ये किलर है इसे प्रॉब्लम हो चुकी है। जिस लड़की को उसने मारा है इसे ले जाते हुए एना की डॉटर ने देख लिया है। ये सिचुएशन उसे हैंडल करनी होती है। एना को कहता है कि वो तुमसे मिलना चाहती है, वो मेरे घर पर है, क्या तुम उससे मिलने चलोगी? अगर तुम्हें ट्रांसपोर्ट का प्रॉब्लम होगा तो मैं तुम्हें छोड़ दे सकता हूँ। एना की डॉटर कहती है कि मुझे आज ज़रा लेट हो रहा है। एना की मदर भी वहाँ आती है। मदर के पास फिर वो चली जाती है। ये दोनों जब जा रहे होते हैं तो इनकी नंबर प्लेट ये सीरियल किलर देख लेता है। रात में जब ये केक काटते हैं तो एना की डॉटर उनसे प्रेजेंट मांगती है। एना और उसके हस्बैंड ये दोनों एक दूसरे से झगड़ने लग जाते हैं। ये प्रिटेंड कर रहे होते हैं कि इन्होंने इसके लिए कुछ भी प्रेजेंट नहीं लाया है। एना फिर जब हॉल में जाती है तब उसे देखता है कि वहाँ एक डिज़ाइन बनी हुई है।
एना ने बॉक्स की ट्रिक की होती है। ये ट्रिक जब खत्म हो जाती है तो इसके लास्ट में एक अच्छा सा मोबाइल होता है। ये देखकर एना की डॉटर बहुत ही खुश हो जाती है। रात में जब एना और एना का हस्बैंड सोने जा रहे होते हैं, उससे पहले एना का हस्बैंड बाहर आ जाता है। वो जब उसका लाइटर निकालता है, उस पर लिखा होता है कि डैड प्लीज़ डोंट स्मोक, यानी कि उसकी डॉटर ने एक कार्व किया होता है। ये देखकर उसे हंसी आ जाती है, पर एना यह सब देख लेती है। एना बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाती है क्योंकि अपने हस्बैंड को उसे स्मोक नहीं करना देना होता। एना गुस्से गुस्से में ही शावर में चली जाती है। उसे कुछ आवाज़ें सुनाई देती है। जब वह बाहर आती है और पानी पीती है, तब किलर उसके पीछे खड़ा हुआ होता है। ये हॉल में देखती है तो उसका हस्बैंड और उसकी डॉटर दोनों घायल पड़े हुए हैं। ये किलर फिर उसको भी जख्मी कर देता है। ये अलार्म बजाने की कोशिश करती है पर ये कर नहीं पाती। इसके बाद एना हमें डायरेक्टली हॉस्पिटल में दिखाई गई है। एना का ब्लड टाइप आर एच ओ होता है। डॉक्टर जब ये देखता है तो कहता है कि बहुत ही कम लोगों का होता है, यानी कि जो ब्लड एना को लगने वाला है वो भी कम ही अवेलेबल होगा। डॉक्टर जो होता है इसका अलग एजेंडा इसके पीछे होता है। एक्चुअल में डॉक्टर की बेटी भी इसी हॉस्पिटल में एडमिट हुई होती है। इसकी बेटी का भी ब्लड ग्रुप यही होता है, पर इसकी बेटी बहुत ही ज़्यादा सिक होती है। इसे ऑर्गन ट्रांसप्लांट की ज़रूरत होती है। जब प्रेस कॉन्फ्रेंस चलती है तो डॉक्टर से पूछा जाता है कि क्या ये बच सकती है। उसके मन में ज़रा कन्फ्लिक्ट होती है। लास्ट में कह देता है कि इसके जीने के चांसेस बहुत ही कम है। रात में फिर एक इंजेक्शन लेकर एना के रूम में आता है। एना अनकॉन्शियस ही होती है, पर उसे सब याद आता रहता है। किलर उसके डॉटर उसके हस्बैंड को मार रहा था, यह सब वो देख रही होती है। डॉक्टर उसके पास आकर कहता है कि मैं बहुत ही सॉरी हूँ, मुझे ये नहीं करना चाहिए, पर मेरे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है। एना अगर मर जाती है तो उसके ऑर्गन इसकी डॉटर को मिल सकते हैं। ये इंजेक्शन उसे देने ही वाला होता है, तभी एना उसका हाथ पकड़ लेती है। ये फिर से होश में आ जाती है। एना की जीने की चाहत ये बहुत ही ज़्यादा होती है क्योंकि अब उसे बदला लेना है इस सीरियल किलर से। अब नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि दो साल गुजर चुके हैं। एना व्हील चेयर पर है क्योंकि वो चल नहीं सकती। उसकी हेल्प करने के लिए हाइजिंग नाम की उसकी एक फ्रेंड है। ये दोनों एक बेकरी में होते हैं। या एना फिर से वही केक देखती है जो उसकी डॉटर को चाहिए था। ये केक वो बाय कर लेती है। हाइजन जो कैरेक्टर है ये बहुत ही चीयरफुल है। बेकरी के शॉप ओनर को कहती है कि आप आइज है, इसके लिए कुछ डिस्काउंट मिल जाएगा। बेकरी के शॉप ओनर को बहुत ही बुरा वो महसूस कराती है और वहाँ से अल्कोहल वो ले लेती है। ये फ्री में लेती है, इसके लिए इसे बहुत ही ज़्यादा खुशी होती है। एना जब बाहर आती है तो उसे दिखता है कि जैसे सीरियल किलर था वैसा ही दिखने वाला एक आदमी स्ट्रीट से जा रहा होता है। वो फिर अपने व्हील चेयर से आगे जाती है, उसके हाथ में चाकू होता है, उसे वो मारने वाली होती है, तभी उसका फेस वो देख लेती है। ये सीरियल किलर नहीं होता। हाइजीन और एना फिर हमें पुलिस स्टेशन में दिखते हैं। पुलिस इसे कहती है कि तुम ऐसा नहीं कर सकती, बहुत ज़्यादा कंप्लेंट्स एना के आते हैं, यह हमेशा वो करती रहती है। पुलिस कहती है कि हम तुम्हारे डॉटर के किलर को ढूंढ लेंगे, एना और हाइजीन को पुलिस जो भी बता रही होती है ये हमेशा से पता होता है। एक ही बात वो हमेशा कहते हैं तो ये उनके पीछे बोलती है। इनको पुलिस पर अब थोड़ा सा भी विश्वास नहीं होता। एना अपने घर आती है, उसे हाइजीन का साथ नहीं चाहिए होता, पर हाइजीन भी उसके पीछे पीछे उसके घर पर आ जाती है। हाइजीन गॉड पर बहुत ही बिलीव करती है। एना को भी प्रे करने के लिए वो बोलती है। एना के जो लेटर्स होते हैं ये हाइजीन के पास आते हैं। गवर्नमेंट को हाइजीन का एड्रेस उसने दिया होता है। हाइजीन फिर उसके लेटर उसे वापस कर देती है। एना को बहुत ही इरिटेटिंग लगने लग जाती है तो उसे जाने के लिए वो बोलती है। अब हमें दिखता है कि एना रात में एक लाइटर ढूंढ रही है। जो सीरियल किलर था उसने उसके हस्बैंड का लाइटर ले लिया था। अगर वो इंटरनेट पर यह सेल कर रहा होगा तो इस लाइटर को ढूंढ रही होती है। ये एक लिमिटेड एडिशन का लाइटर होता है, तो इसके पास ये सब होते हैं। जब रात में एक बायर से वो बात करने लग जाती है तो उस लाइटर के बारे में पूछती है। वो पूछती है कि क्या उस पर कुछ कार्विंग्स वगैरह है? वो कहता है कि हाँ, उस पर डोंट स्मोक डैड ये लिखा हुआ है। ये अब चौकन्ना हो जाती है। ये मैसेज जहाँ से आ रहे हैं इसका आईपी एड्रेस वगैरह सब लिख लेती है। ये इसे मिलने के लिए बुलाना चाहती है, पर जो सेल करने वाला होता है ये इस कन्वर्सेशन से एग्जिट कर लेता है। एना फिर रात में एक सुनसान जगह पर हमें दिखाई गई है। वो कुछ पैसे गुंडों को देती है और वो गन बाय करना चाहती है। ये अकेली है और व्हील चेयर पर है, इसलिए गुंडे वापस आते हैं, इसे मारते हैं और उनकी गन भी वापस ले लेते हैं। एना इसके लिए कुछ भी कर नहीं पाती। रात में हाइजीन फिर से एना के पास आती है, जो केक उन्होंने बाय किया था, अब वो इसे लाइट करते हैं। हाइजीन फिर एना को समझाती है, ये जो मैं प्रेयर करती हूँ ये सिर्फ मेरे लिए करती हूँ। हाइजीन को ब्रेस्ट कैंसर था, उसका पति जो था इसे छोड़कर चला गया था। ये बहुत ही पेन में है और इसे जीने के लिए सिर्फ तीन महीने हैं। ये कहती है कि प्रेयर करने से मुझे बहुत अच्छा लगता है। वो एना को भी कहती है कि अभी भी तुम्हारे पास बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके लिए तुम ग्रेटफुल हो सकती हो। तुम्हारे ऑर्गन से तुम्हारी बॉडी है, ये हेल्दी है, तुम पैरालाइज्ड हो पर इससे ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। तुम गॉड को इन सब चीज़ों के लिए अभी भी थैंकफुल हो सकती हो। एना फिर इंटरनेट पर ऑर्गन डोनेशन के बारे में सर्च करती है। एक सुबह जिस डॉक्टर ने उसे मारने की कोशिश की है उसे वो बुलवाती है। उससे कहती है कि मुझे लिस्ट चाहिए, जिन लोगों को ऑर्गन्स चाहिए इन सब लोगों की मुझे लिस्ट चाहिए। वो कहती है कि मुझे पांच लोग चाहिए। इसमें पहला जो है ये किसी के भी घर में घुस सकता है और चीज़ें बना सकता है, ऐसा कोई चाहिए। दूसरा हैकर चाहिए। तीसरा किसी को भी मार सकता है, पुलिस का बैकग्राउंड जिसका होगा वैसा एक आदमी चाहिए। एक डॉक्टर उसे चाहिए और ये पांचवी होती है। इसलिए इस मूवी का नाम The Five है। डॉक्टर उसे पूछता है कि इसके बदले में मुझे क्या मिलेगा। ये कहती है तुम्हारी डॉटर को ऑर्गन चाहिए, मैं उसे लाइफ दे सकती हूँ। यानी ये एना अपने आप को मार देगी और ये उसके ऑर्गन निकाल कर अपने बेटी को लगा सकता है। ये जो बाकी तीन लोग हैं इन्हें भी ऑर्गन्स चाहिए, तो अपने ऑर्गन्स इन्हें देने वाली होती है। इसका प्लान होता है इन सब लोगों की हेल्प लेकर अब वो सीरियल किलर को मारने वाली होती है। अब एना को ये जो लोग लगने वाले हैं ये सब दिखाए जाते हैं। इसमें से पहला जो है पुलिस के बैकग्राउंड वाला है। इसकी वाइफ बीमार होती है और उसे ऑर्गन लगने वाला होता है। उसकी वाइफ की जो हालत है इसके लिए उसको ही वो ब्लेम करती है। ये उसका हमेशा ख्याल रखता है। नेक्स्ट कैरेक्टर जो है ये गैंग के लिए काम करती है। ये एक हैकर होती है। उसकी मदर के ऑपरेशन के लिए इसे ऑर्गन लगने वाला होता है।
इसके बाद जो होता है जो ब्रेकिंग कर सकता है इसे अपने लिए ऑर्गन चाहिए होता है। जब एना इन सब लोगों के पास जाती है और इन्हें समझाने की कोशिश करती है पर इस पर कोई भी बिलीव नहीं करता। एना फिर डॉक्टर को कॉल लगाती है, उससे कहती है अगर तुम्हें लगता है कि हमारा ऑपरेशन सक्सेसफुल रहना चाहिए तो तुम्हें भी इस पर कोऑपरेशन करना पड़ेगा। जो सब लोग हैं इन्हें डॉक्टर बुलवाता है, इन्हें सबको जो समझाता है ये जो डील है ये करने के लिए अब डॉक्टर बता रहा है तो ये मान जाते हैं। हैकर को एना फिर आईपी एड्रेस दे देती है। हैकर को अपने बॉस से ये सब करने के लिए हेल्प चाहिए होती है। ये जब उसके बॉस के पास जाती है तो उसका बॉस उससे डिमांड करता है, उसे इससे इंटीमेट होना होता है। हैकर के पास कोई ऑप्शन नहीं होता तो इसके लिए वो मान जाती है। अब जब अपार्टमेंट का एड्रेस मिल चुका है तो वहाँ ब्रेकिंग करने के लिए जो इसे खोल सकता है इस आदमी को भेज देती है। इसका नाम ग्लास आई होता है। ये जब घर के अंदर घुस जाता है तो उसे लाइटर मिल जाता है जिसका यह घर था। इस आदमी का टेहो फिर रात में पीछा करता है, उसे टेजर से टीज करता है और घर पर लेकर आता है। एना जब इसे देखती है तो एक किलर नहीं होता, इसे वो बांध देती है। ये जब होश में आता है तब इससे सवाल पूछने लग जाती है। इसे वो डरा रही होती है, अगर इसने कुछ क्वेश्चंस का आंसर नहीं किया तो उसे मार देगी। ये फिर उसे कहता है कि मैं टैक्सी ड्राइवर हूँ। ये जो लाइटर था एक क्लाइंट का गिर गया था, इस क्लाइंट का लोकेशन वगैरह सब कुछ वो बता देता है। जिस शॉप से एक किलर आया था इस शॉप का नाम भी उसे बता देता है। एना फिर इसे छोड़ देती है। एना सबको कहती है कि जिस आदमी को तुमने ढूंढा है ये गलत है, इन्हें और भी अब काम करना पड़ेगा। ये इससे खुश नहीं होते। टेहो डॉक्टर के पास जाता है, उसे जब सिचुएशन हुई है ये सब समझाता है। टेहो डॉक्टर से कहता है कि मैं ही डायरेक्टली एना के पास जा सकता हूँ, उसे मारकर हम उसके ऑर्गन निकाल सकते हैं। इसके लिए डॉक्टर भी मान जाता है। ये करने के लिए एना के घर पर जब टेहो आता है तो वहाँ हाइजीन होती है। ये वो वहाँ कर नहीं पाता। जब हाइजीन वहाँ से चली जाती है तब टैक्सी आ जाती है, उसका जो चांस होता है वो चला जाता है। एना को हैकर कॉल लगाती है, उसे वो मिलने के लिए बुलाती है। एना जब वहाँ जाती है तो हैकर का बॉस भी उसके साथ होता है। हैकर अपने बॉस की हेल्प लेकर एना के ऑर्गन्स निकालने वाली होती है। इसका बॉस जो होता है ये बहुत ही घटिया होता है, इसका अलग ही प्लान होता है। ये इन दोनों के ऑर्गन सेल करने वाला होता है। ये दोनों फिर रेजिस्ट करती है पर टेहो वहाँ आ जाता है, इन दोनों को बचा लेता है। एना को टैक्सी से पीछा ही कर रहा था। ये सब लोग एक ही रूम में फिर मिलते हैं। जो सब सिचुएशन अब हो गई है इस पर वो डिस्कस करते हैं। एना फिर उन्हें एक गोली दिखाती है। वो कहती है कि अगर मैंने एक गोली ले ली तो मेरे सब ऑर्गन्स खराब हो जाएंगे, ये किसी को भी काम में नहीं आएंगे। अगर मुझे फिर से तुमने मारने की कोशिश की तो मैं ले लूँगी। वो फिर उन्हें उसके पुराने घर पर लेकर आती है। इस सीरियल किलर ने कैसे उसके हस्बैंड और उसकी डॉटर को मारा है ये सब उन्हें कहती है। इन सब को बहुत ही बुरा लगता है और इसे पूरी तरीके से मदद करने के लिए वो रेडी हो जाते हैं। ड्राइवर ने एना को सीरियल किलर को उसने कहाँ छोड़ा था इसका पता दे दिया था। जिस शॉप में वो गया था इसे वो भी मालूम है। हैकर की मदद से वहाँ से वो कस्टमर बेस निकाल लेती है। हर नंबर पर वो कॉल करती है। इसमें से एक नंबर हैकर का होता है। जब उसे कॉल करती है तो उसका आवाज़ पहचान लेती है। इसके बाद नेक्स्ट सीन में हमें सीरियल किलर दिखता है। एक और दूसरी लड़की को उसने अपने घर पर लाया हुआ होता है। इस लड़की को पता चल जाता है ये कुछ गलत उसके साथ करने वाला है। वो वहाँ से भागने की कोशिश करती है। इसे पकड़ लेता है।
इसे वो मार देता है। जिस लड़कियों को मारता है इन्हें वो छोटी सी डॉल में कन्वर्ट कर देता है। ये इन्हें कहता है कि अब तुम फिर से बॉर्न होगे और बहुत ही ब्यूटीफुल बन जाओगे। ये अपने आप को आर्टिस्ट समझता है। ग्लास आई और एना दोनों सीरियल किलर के घर के बाहर फिर बैठ जाते हैं। ये गाड़ी में होते हैं और एक किलर बाहर निकलता है। ग्लास आई उसे पूछता है कि क्या यही है? ये कहती है कि मुझे ठीक से उसे देखना पड़ेगा। किलर नोटिस करता है कि सस्पिशियस व्हीकल यहाँ है। ये खिड़की से अंदर झांकता है। एना अब इसे अच्छी तरीके से देख लेती है और इसे पहचान लेती है। ये जो कार की ग्लासेस होती है इस पर फिल्म चढ़ाई होती है। वो अंदर देख नहीं पाता। पीछे से वो देखने की कोशिश करता है पर ये दोनों झुक जाते हैं। जब ये किलर चला जाता है तो ग्लास आई एना को घर में घुसने के लिए मदद करता है। जब ये घर में जाती है तो बहुत सारी डॉल्स देखती है, यानी कि बहुत सारी लड़कियों को उसने मार दिया है। वह अपनी डॉटर का फ़ोन और उसका नेकलेस ये सब चीज़ें देखती है। जो किलर होता है उसकी कुछ चीज़ें घर पर रह जाती है। थोड़ी देर में फिर से घर में वापस आता है और एना वहाँ होती है। एना वही छुप जाती है। ये जब सब चीज़ें देखता है तो इसे लगता है कि यहाँ कुछ गड़बड़ है। वह सब छानने लग जाता है क्योंकि डोर पर नॉक आ जाती है। ये नॉक ग्लास आई की होती है। ये इसे कहता है कि स्पेशल ऑफर है, अगर मैगजीन ले लोगे तो तुम्हें कुछ स्पेशल चीज़ें हम दे सकते हैं। किलर फिर इसे इग्नोर करता है, घर लॉक कर कर वहाँ से निकल जाता है। एना जब ग्लास आई के साथ गाड़ी में बैठी हुई होती है तो कहती है हमें वापस जाना चाहिए, उसकी बेटी का नेकलेस वहाँ है, ये उससे कहती है। ग्लास आई कहता है कि बहुत ही डेंजरस है, हमें नहीं कर सकते, हमारी जो डील हुई थी इसके बारे में तुम सोचो। एना भी कहती है कि ठीक है, तुम ऑपरेशन के लिए रेडी रहो। एना फिर अपने फ्रेंड हाइजीन से मिलने जाती है। हाइजीन हमेशा अपने घर पर उसे डिनर के लिए बुलाती है, पर एना कभी भी उसके घर नहीं जाती। तो अब वो मरने वाली है तो इससे पहले वो हाइजीन के घर जाकर खाना खाना चाहती है। जब ये खाना खा रहे होते हैं तो हाइजीन को पता चल जाता है कुछ ना कुछ तो गड़बड़ यहाँ है। वो एना को बोलती है कि जो रिवेंज होता है ये करने से पहले बहुत ही स्वीट लगता है, पर जब तुम रिवेंज ले लेते हो तो पूरी लाइफ तक तुम्हें हंट करता रहता है। तुम मरने के बाद फिर हेल में चली जाती हो। एना कहती है कि वैसे भी मेरी लाइफ हेल ही है, जो मैं महसूस कर रही हूँ ये कुछ हेल से कम नहीं है। नेक्स्ट सीन में हमें सीरियल किलर एक आर्ट गैलरी में दिखता है। ये एक डॉल्स का बड़ा आर्टिस्ट होता है। इस पर डेहो नजर रख रहा होता है। रात में ग्लास आई को बुरा लगता है कि एना की डॉटर का नेकलेस उसे मिलना चाहिए। वो फिर फिर से किलर के घर पर आ जाता है। किलर के घर पर सीसीटीवी कैमरास होते हैं और किलर ये हमेशा अपने मोबाइल से देख सकता है। किलर ये नोटिस कर लेता है और वहाँ से चला जाता है। डेहो उस पर नजर रख रहा होता है, पर अपना जो कोट होता है ये दूसरे को पहना देता है, यानी कि डेहो को लगता है कि यह किलर अभी भी वही है। किलर फिर घर पर आता है और ग्लास को मारता है, उसे वो बांध देता है और उसकी सब चीज़ें देखता है। इसके पॉकेट में इसे वो नेकलेस मिलता है। किलर उससे पूछता है कि ये नेकलेस किसके लिए है? ये कहता है कि मेरे डॉटर के लिए है। जब ग्लास आई की फैमिली फ़ोटो देखता है तो इस फैमिली में उसकी डॉटर नहीं होती। इसे फिर शक जाता है और भी जब ये जानता है तो किलर को उसके ही घर का एड्रेस लिखा हुआ मिलता है। अब इसे शक जाता है कि कोई उसे मारना चाहता है। ग्लास आई का वो मर्डर कर देता है।
जिस कागज़ पर एड्रेस लिखा हुआ था वो प्रिस्क्रिप्शन लेटर का था। जो एक किलर है, जहाँ भी वो मर्डर करता है वहाँ से बहुत सारी चीज़ें लेकर आता है। ये चीज़ें उसने एक जगह पर रखी हुई होती है। इस जगह पर वो जाता है, इन सब चीज़ों में एक लेटर पैड ढूंढता है। ये लेटर पैड, ये पेपर और एक लेटर पैड मैच कर जाता है। इसे अब पता चल जाता है कि दो साल पहले इसने जिसका मर्डर किया था उसका ही लेटर पैड है। ये फिर एना का पता निकालने लग जाता है। उसके हॉस्पिटल से ये उसका पता निकाल भी लेता है। उसका फ़ोन नंबर भी इसे मिल जाता है। ये एना को कॉल लगाता है पर कुछ भी नहीं बोलता। डेहो को पता चलता है कि जो किलर है वो वहाँ था ही नहीं। डेहो ग्लास आई को कॉल करता है, उसका फ़ोन नहीं लग रहा। वो फिर एना के पास आता है। उससे कहता है कि किलर को तुम्हारे बारे में पता चल चुका है, अब हम उसे हंट नहीं कर रहे तो वो हमें हंट कर रहा है। तुम्हें एक सेफ जगह पर चला जाना चाहिए, वो कभी भी तुम्हारे घर में आ सकता है। एना जो होती है उसका एड्रेस उसने गलत दिया होता है। एक्चुअल में हाइजीन जहाँ रहती है वही का एड्रेस उसने दिया होता है। ये किलर फिर हाइजीन के पास आ जाता है, हाइजीन को धमकाता है, एना का एड्रेस पूछता है, पर हाइजीन की फैमिली को भी इसी किलर ने मारा था। अब वो इससे कुछ भी इन्फॉर्मेशन नहीं देने वाली तो किलर उसको भी मार कर चला जाता है। डॉक्टर, हैकर, डेनहो और एना ये सब अब मीटिंग कर रहे हैं। एना हैकर से पूछती है कि मुझे सिर्फ उसका नई लोकेशन दे दो, बाकी जो सब होगा वो मैं देख लूँगी। अब तुम लोगों को इसमें इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए। ग्लास आई मर गया है तो ये बहुत ही डेंजरस है। किलर का फ़ोन बंद होता है तो हैकर उसे हेल्प नहीं कर सकते। अब हमें डेहो अपनी वाइफ से मिलता हुआ दिखता है, डॉक्टर अपनी डॉटर से और हैकर अपनी मदर से। इनको अपने चाहने वालों के लिए बहुत ही बुरा लग रहा होता है। नेक्स्ट सीन में हमें एना क्रिमेटोरियम में आई हुई दिखती है। किलर उसे ट्रैक करता हुआ वहाँ आ जाता है। ये उसे बाहर निकालता है। उसे कहता है कि मुझे याद है कि किस तरह से मैं तुम्हारे हस्बैंड और तुम्हारे डॉटर को मार दिया था। उसे बाहर एक स्टेयरकेस के पास लेकर आता है। वहाँ से उसे ढकेल देता है। वहाँ डेहो भी आ जाता है। डेहो एना को प्रोटेक्ट करने के लिए उसका पीछा ही कर रहा होता है तो वहाँ वो आ जाता है। एना को बचा लेता है और किलर का पीछा करने लग जाता है। ये बहुत दूर तक उसका पीछा करता है। इन दोनों में फाइट होती है और डेहो उसे बेहोश कर देता है। इस किलर को फिर वो एक जगह पर लेकर आते हैं। डॉक्टर और एना एक साथ होते हैं तो ये न्यूज़ डेहो उसे बता देता है। डेहो जहाँ है वह आने के लिए बोलता है। इस घर में आने के बाद डेहो जब अपनी वुंड्स देख रहा होता है तो वहाँ किलर उठ जाता है। इसे वो बेहोश कर देता है। जिस टेबल पे किलर को एक मशीन से वो मारने वाले थे उसी टेबल पर अब वो डेहो को बांध देता है। मशीन ऑन कर देता है और एना को कॉल लगाता है। एना फिर किलर के घर पे पहुंच जाती है। उसकी जो सब डॉल्स वगैरह है इसे तहस नहस करने लग जाती है। इसका वीडियो बनाकर किलर को भेज देती है। वो कहती है कि इसे जाने दो वरना तुम्हारी जो सब डॉल्स है इन सब को मैं तबाह कर दूंगी। ये किलर फिर डेहो को छोड़ देता है, उसे घर आने लग जाता है।
ये जब घर पर आता है तो एना ने बहुत सारे बूबी ट्रैप्स वहाँ बिछाए हुए होते हैं। एक दोरी पर इसका पैर पड़ जाता है तो एक एरो भी इसे लग जाता है। जब एक किलर अंदर आता है तो एक हेवी चीज़ उस पर वो गिरा देती है। यहाँ हैकर और एना दोनों होते हैं, इनको लगता है बेहोश हो चुका है। हैकर उसके पास जाती है तो उसका पैर वो पकड़ लेता है, उसे बहुत ही जख्मी वो कर देता है। हैकर को छोड़ दे तो एना फिर से उसकी डॉल फोड़ने लग जाती है। किलर को बहुत ही पेन महसूस होता है। उसके पास जाता है, कहता है कि अब तुम्हारा खत्म हो चुका है। एना कहती है कि तुम नक में सड़ोगे। किलर उसे मारी देने वाला होता है, डेहो वहाँ पहुंच जाता है। इन दोनों में बहुत फाइट होती है और ये दोनों बहुत ही ज़्यादा जख्मी हो जाते हैं। ये दोनों अनकॉन्शियस होते हैं, पर इसमें से किलर उठ जाता है। वो एना के पास आता है। एना के पास एक लाइटर होता है। जो किलर है इसने एक बड़ी सी डॉल बनाई होती है और अपना जो आर्ट है इसके लिए बहुत ही प्राउड होता है। इस डॉल को एना ने ऑलरेडी पेट्रोल में गीला कर दिया होता है। ये लाइटर जलाती है और फेंक देती है। ये जो डॉल है ये जलने लग जाती है। किलर को रोना आने लग जाता है। वो वही फूट फूट कर रोने लग जाता है। जब इसकी डॉल मिट जाती है तो एना से कहता है कि मैं तुम्हें कभी भी फॉरगिव नहीं करूँगा। एना को मारने के लिए उसके पास आ रहा होता है, पर ये जो डॉल है इसमें स्पाइक्स होते हैं। एना ने इस तरह से इस डॉल को सेटअप किया होता है कि इसकी स्ट्रिंग टूट जाए। इसकी स्ट्रिंग टूट जाती है और ये जो स्पाइक्स थे ये किलर में घुस जाते हैं। किलर यही मर जाता है। ये मर गया है, पर एना को अभी भी उसका जो पेन है ये नम नहीं हुआ है। वो कहती है कि इस तरह से इतना इजी तुम कैसे मर सकते हो। ये रोने लग जाती है। डॉक्टर फिर वहाँ आता है। उसके पास एक इंजेक्शन होता है जिससे वो उसे मारने वाला होता है। हैकर और डेहो ये दोनों उससे कहते हैं कि अब इसे मत मारो, अगर हमारी फैमिली को पता चला कि उन्हें ऑर्गन किस तरह से मिले हैं तो उन्हें अच्छा नहीं लगेगा। डॉक्टर अब मानने नहीं वाला होता। वो इंजेक्शन लेता है, एना के पास आता है, उसे पूछता है, उसे कहता है कि तुम समझ सकती हो कि मैं क्यों कर रहा हूँ। एना बोलती है कि मैं समझ सकती हूँ, मैं भी एक मदर थी, मुझे पता है कि तुम क्या महसूस कर रहे हो। डॉक्टर उसे इंजेक्शन देने वाला होता है पर इसके हाथ कांपने लग जाते हैं। ये इंजेक्शन वो रख देता है। अब ये वो नहीं कर सकता। एना खुद ये इंजेक्शन उठा लेती है और अपने आप को दे देती है। रिवेंज लेने के बाद भी इसे जो सेटिस्फैक्शन मिलना चाहिए था वो नहीं मिला है और अपने फैमिली के बिना वो नहीं रह सकती है, तो इसलिए अपने आप को मार देती है। अब एंड क्रेडिट्स रोल होते हैं और हमें पता चलता है कि डॉक्टर की बेटी अब हेल्दी हो चुकी है, हैकर की मदर भी जिंदा है और जो डेहो था उसकी वाइफ भी अब सही है। इसकी वाइफ अब प्रेग्नेंट है और दोनों अब बहुत ही खुश है। यही मूवी खत्म हो जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मैं बहुत सारी मूवीज़ लेकर आता रहता हूँ, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, यानी कि आपको सब मूवीज़ मिलती रहे। बेल नोटिफिकेशन आइकन भी दबाना मत भूलिए, यानी कि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। हम वैसे मिलेंगे एक नई मूवी के साथ, तब तक के लिए thank you और आप अपने आप का ख्याल रखिए।